सार्थियों, आज की मन की बात में देश की उस महान, सक्सियत मैं उनकी भी बात करूँगा। हम सभी हिंदुस्तान वाश्यों के दिल में उनके प्रती बहुत सम्मान है, बहुत लगाव है। शायद ही हिंदुस्तान का कोई नागरी होगा, जो उनके प्रती आदर न रखता हो, सम्मान न करता हो। वो उम्मर में हम सभी से बहुत बड़ी है। और देश के अलगलग पड़ावों, अलग-अलग दौर की वो साक्षी है। हम उन्हें दीदी कहते हैं, लता दीदी, वो इस 28 सितंबर को 90 वर्सकी हो रही है। विदेश यात्रा पर निकलने से पहले, मुझे दीदी से फोन पर बात करने का सोगागे मिला था। ये बात्चित वैसी ही थी, जैसे बहुत दुलार में छोटा भाई अपनी बड़ी बहन से बात करता है। मैं इस तरह के विक्तिकत समवात के बारे में कभी बताता नहीं, लेकिन आज चाहता हूँ कि आप भी लता दीदी की भाते सुनें, उस बात्चित को सुनें। सुनिए कि कैसे आयू के इस पड़ाव में भी लता दीदी देश से जुड़ी तमाम बातों के लिए उत्सुख है, तत्पर है और जीवन का संतोष भी भारत की प्रगति में है, बदलते हुए भारत में है, नई उचाईयों को छू रहे भारत में है। लता दीदी प्रणाम मैं नरेंदर मोधी बोल रहा हूँ, मैंने फोन इसलिए किया, क्योंकि इस बार आपके जन्मदीन पर मैं हवाई जहाज में ट्रावेलिंग कर रहा हूँ, तो मैंने सोचा जाने से पहले ही आपको जन्मदीन की बहुत बहुत शुब कामना है, अग्रि जाने से पहले ही आपको फोन कर दिया, आपका फोन आएगा, यह सुनके मैं बहुत यह हो गई थी, आप जाके कम वापस आएगे, मेरा आना होगा, अना 28 लेट नाइट और 29 मॉर्निंग, और तब आपका जन्मदीन हो गया होगा, जन्मदीन पर क्या मनाएंगे, और मस घर म सब लोग, आपके आशिर्वात मिलना बहुत बड़ी है, और काम में भी बड़ी है, और आपने तो यह जो सिद्धी पाई है, यह साधना और तपस्या करके पाई है, कि मैं तो सोचती हूँ कि यह माता पीटा का अशिर्वाद है, और सुनने वालों का अशिर्वाद है, मैं कुछ नहीं हूँ, कि यही आपकी नमरता जो है, यह हम नई पीडी के सब के लिए एक बहुत बड़ी सिक्षा है, बहुत बड़ा हमारे लिए इंस्पिरेशन है, कि आपने जीवन में इतना सब कुछ करने के बाद भी, आपके मात पिता के सांस्कार और सनमरता को हमेशा ही प्राथ्विक्ता दी है, और मुझे तो खुशी है कि जब आप गर्व से कहती हो कि आपकी मा गुजराती थी, और मैं जब भी आपके पास आया, आपने मुझे हमेशा कुछ गुजराती खिलाया, आप क्या है आपको खुद पता नहीं है, मैं जानती हूँ कि आप क्या आने से भारत का चित्र बदल रहा है, और वो ही मुझे बहुत खुशी होती है, बहुत अच्छा लगता है, बद दिदी आपके आसिरवात बने रहे, पुरे देश पर आपके आसिरवात बने रहे, और हम जैसे लोग कुछ नुकुछ अच्छा करते रहे, मुझे आपने हमेशा प्रेणा दी है, आपकी चिठी भी मुझे मिलती रहती है, और आपकी कुछ नुकुछ भेट सोगात भी मुझे मिलती रहती है तो ये अपना पन जो еक पारिबारिक जाता है उसका विश्यस पड़ता है जब आप जाके अपने माता जी को पाऊंचू के आए देखा तो मैंने भी किसी को भेजा था उनके पास और उनका अशिरवाद लिया मैरी मा को याद था और वो मुझे बता रही थी और टेरी फोन पे उनके अशिरवाद दिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा हमारी मा बहुत प्रसंद थी आपके प्यार के कारण और मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आप हमेशा मेरी चिंता करती हैं फिर एक बार मैं आपको जन्मदीन की बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ इस बार मुंबई आया तो मन करता था कि रूबरू आ जाओं लेकिन समय के इतनी विस्ततातिक में आनी पाया लेकिन मैं बहुत ही जल्द आऊंगा और घर आ करके कुछ गुजराती चीज़े आपके हाथ सो खाऊंगा जी जरूर्ष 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 ये तो मेरा सवागी होगा प्रणाम दीदी प्रणाम बहुत चुप कामना है आपको प्रणाम दीदी.